सिंग को दिखा है अपने अपने, वो कभी भी अपनी ताकत और शिकार करने की विशेश शैली की कारण ही जाना जाता है। सिंग अपनी इस विशेश शैली की कारण ही शिकार को असाने से दवोचने में सफल हुपाता है। चाना के एक श्लोक में कहते हैं कि कि प्रभुतम कायम अई वा तन्न रह कर तुम इच्छती सर्वारं वेटतकार्यं सिंहा देखंग प्रचत्छते इस लोग में चाना के निशेर की शिकार करने की विशेश चैली के विशे में बताया है चाना के गहते हैं कि यदे किसी व्यक्ति को कारों में से फुर्ता प्राप्त करनी है तो उसे शेर से सीखना चाहिए कि किस प्रकार का अपने लच्च को प्राप्त किया जाए शेर कभी भी शिकार को देखते हैं जबटा नहीं मारता है शेर शिखार को मारने के लिए पहले प्लानी तयार करता है और फिर वो अपने शिकार का एग इस्थान पर छिब कर धैरी के साथ सही समय की प्रतिच्छा करता है और सही अवसर मीने पर शेर अपनी शिकार को दबोचनी के लिए पूरी तागत लगा देता है अचारे कहते ही कि हमारा लच चाहे जितना बड़ा होगा चाहे जितनी भी परिशानिया होगा लेकिन हमें पूरी शक्ती और सहास के साथ कारे करना चाहिए तब लच्छ की प्रावटि हो सकती है जब शिर्शिकार को दबोचने के लिए पूरी शक्ति से चफ़ाथता है तभी उसे शिकार को मारने में सफलता प्राप्त होती है। छीक इसी प्रखार कारी आता है।